हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में Jcert class 5 का मैथ और देखिए ये वीडियो का तीसरा पार्ट है। इससे पहले मैंने दो वीडियो बना दिया है। यदि आपने उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो उस वीडियो का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। लिंक को क्लिक करके देख सकते हैं या फिर इसका प्लेलिस्ट भी बना हुआ है, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आगे क्वेश्चन हल करते हैं। देखिए आगे है अभ्यास के प्रश्न और आज हम लोग जो है ना गुणनखंड वाला सवाल बनाना सीखेंगे। तो इससे पहले मैं आपको आपका बुक दिखा देता हूँ कि कहाँ से कहाँ तक हुआ है और कहाँ से आज आगे करेंगे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए ये सभी सवाल मैंने पिछले वीडियो में एकदम आसानी तरीके से आपको समझा दिया था, ठीक है ना। तो यहाँ तक हम लोग पिछले वीडियो में पूरा कर लिए थे, ठीक है। तो चलिए अब आगे हम लोग देखते हैं। तो देखिए अब आगे जो है ना आप लोग का है गुणनखंड, इंग्लिश में इसको Factor बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से कुछ क्रियाकलाप किया हुआ है, यहाँ से आप समझ सकते हैं। देखिए यहाँ पर देखिए कहता है चूड़ियों की संख्या अलग अलग समूह। तो यहाँ पर देखिए सीधे यहाँ पर पाँच है ना। अब देखिए पाँच जो है ना ये किस किस पहाड़ा में आता है उसको लिखा हुआ है यहाँ पर। सबसे पहले एक लिखा हुआ है, उसके बाद पाँच लिखा हुआ है, बस यही दोनों संख्या का पहाड़ा में ये पाँच आता है। तो देखिए कोई भी संख्या वह जिस जिस संख्या में आता है वही उसका गुणनखंड कहलाता है, ठीक है। जैसे पाँच कोई संख्या है, ठीक है, और ये किस किस संख्या में आता है, एक का पहाड़ा में आता है और पाँच का पहाड़ा में आता है, और कोई पहाड़ा में नहीं आएगा ये पाँच, इसीलिए पाँच का गुणनखंड एक और पाँच हो गया। आठ देखिए, आठ जो है ना, आठ का गुणनखंड एक दो चार आठ है, इसलिए क्योंकि देखिए एक का पहाड़ा में आएगा, दो का पहाड़ा में आएगा, चार का पहाड़ा में आएगा और फिर आठ का पहाड़ा में आएगा। इसके अलावे और कोई भी संख्या के पहाड़ा में ये आठ नहीं आएगा। अठारह देखिए, एक का पहाड़ा में, दो का, तीन का, छः का, नौ का और अठारह का पहाड़ा में अठारह आएगा, बाद बाकी और किसी भी संख्या के पहाड़ा में नहीं आएगा, इसीलिए अठारह का गुणनखंड ये सभी हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए बीस जो है ना, एक का पहाड़ा में दो, चार, पाँच, दस, बीस, बस यही यही सब संख्या के पहाड़ा में बीस आएगा। ठीक उसी प्रकार यहाँ पर छः का, दस का, पंद्रह का भी आपको यहाँ पर लिखना है, छः किस पहाड़ा में आता है। सबसे पहले तो आपको एक लिखना है, ठीक है। एक जो होता है ना वो किसी भी संख्या का गुणनखंड होता ही है, ठीक है। एक और लास्ट में वह खुद संख्या, ठीक है। जैसे छः का निकाल रहे हैं तो एक होगा ही शुरू में और लास्ट में आपका छः होगा। जिस तरीके से यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पाँच में पहले एक था और लास्ट में खुद वही आया। आठ का देखिए पहले एक आया और लास्ट में खुद वही आया। अठारह में देखिए पहले एक आया और लास्ट में खुद वही आया, मतलब अठारह आया। बीस का देखिए पहले क्या आया एक और लास्ट में देखिए खुद वही आया बीस। इससे आगे नहीं जाएगा, इससे आगे गुणनखंड आपका नहीं होगा, ठीक है।
ठीक इसी प्रकार यहाँ पर तीन संख्या है, इसका आपको बना लेना है, ठीक है ना। तो चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है। देखिए, किसी संख्या को जितने तरह के समूहों में पूरा पूरा बांटा जा सकता है वह सभी समूह दी गई संख्या का गुणनखंड कहलाती है। ऊपर के क्रियाकलाप से हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि एक, दो, तीन, छः, नौ और अठारह के गुणनखंड है। अब देखिए यहाँ पर कहता है इन्हें जानिए, गुणनखंड को अपवर्तक भी कहा जाता है। तो बस इसको भी जानना है, क्या जानना है कि गुणनखंड को अपवर्तक भी कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए अब आगे देखिए, अगला पेज में देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पर एक यहाँ पर चार्ट दिया हुआ है, इसको भरना है। कैसे भरिएगा, यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है, कोना कोने इस तरीके से गुना करना है, यहाँ पर भर देना है। फिर एक को दो से गुना करके यहाँ भर देना है, एक को तीन से गुना करके यहाँ भर देना है। तो ये उतना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आगे यहाँ पर देखिए इस तरीके से यहाँ पर दिया हुआ है, ये तो एग्जाम्पल है, ठीक है ना, ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। आगे चलिए अभ्यास का प्रश्न को देखते हैं। देखिए आगे जो है ना यहाँ पर दिया हुआ है खाली जगह भरिए। यहाँ पर देखिए तीन गुना ग्यारह बराबर तैंतीस दिया हुआ है, मतलब तीन को अगर ग्यारह से गुना करिएगा तो तैंतीस आएगा। अब यहाँ आगे कहता है अतः खाली जगह, मतलब यहाँ का डब्बा दिया हुआ है और खाली जगह संख्या तैंतीस के गुणनखंड है, मतलब यहाँ पर बोल रहा है इतना में से जो है ना तैंतीस का कौन कौन गुणनखंड होगा इसमें से, वही तो लिखना है यहाँ पर। तो बहुत ही आसान है। देखिए ये तीन है ना, तीन यहाँ पर हो जाएगा आपका, और ये ग्यारह है ना, ग्यारह हो जाएगा यहाँ पर आपका। तो इसको आप अपना कॉपी में बना लीजिएगा, ठीक है, बुक में नहीं बनाइएगा। और यहाँ पर देखिए ख नंबर में कहता है पाँच गुना नौ बराबर पैंतालीस, अतः खाली जगह मतलब बॉक्स और बॉक्स संख्या पैंतालीस के गुणनखंड है। मतलब यहाँ पर पूछ रहा है कि पैंतालीस संख्या पैंतालीस का गुणनखंड कौन होगा इतना में से। यहाँ पर देखिए पाँच और नौ हो जाएगा आपका पैंतालीस का गुणनखंड, ठीक है। यहाँ पर पाँच भर दीजिए और यहाँ पर नौ भर दीजिए, बस आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना आप बुक में नहीं भरिएगा। अब आगे देखिए संख्या, उदाहरण दिया हुआ है, संख्या चौबीस के गुणनखंड पर घेरा लगाइए। तो बहुत ही आसान है। देखिए चौबीस जो है ना किस किस संख्या का पहाड़ा में आता है उस संख्या को घेरा लगा देना है। एक का पहाड़ा में आता है, घेरा लगा दिया हुआ है, बनाया हुआ है पहले से, एग्जाम्पल है ये, ठीक है, उदाहरण है। दो का पहाड़ा में आता है इसलिए गोल किया हुआ है, तीन का पहाड़ा में भी आता है, चार का पहाड़ा में भी आता है, पाँच का पहाड़ा में देखिए चौबीस नहीं आता है इसलिए पाँच को ऐसे ही छोड़ दिया है। छः का पहाड़ा में आता है, आठ का पहाड़ा में आता है, दस का पहाड़ा में नहीं आता है तो ऐसे ही छोड़ दिया है, बारह का पहाड़ा में आता है गोल घेरा कर दिया है, है ना। सोलह का पहाड़ा में चौबीस नहीं आता है, सोलह को ऐसे ही छोड़ दिया है, और चौबीस का पहाड़ा में आता है चौबीस तो चौबीस को घेरा किया हुआ है। तो इसी प्रकार से आपको करना है आगे अभ्यास के प्रश्न में, ठीक है। मैं आपको अभ्यास के प्रश्न को करके दिखाऊंगा। आगे देखिए यहाँ पर दी गई संख्याओं के गुणनखंड ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए छत्तीस है, इसका कहता है गुणनखंड निकालिए, बहुत ही आसान है। देखिए छत्तीस लिखना है, छत्तीस बराबर, अब छत्तीस को क्या करिएगा, एक गुना छत्तीस लिखिएगा, फिर दो गुना कितना से गुना करिएगा छत्तीस होगा, देखिए अठारह दूनी छत्तीस होता है, फिर तीन से गुना करना है, ठीक है, तीन गुना बारह कर देना है, बारह तिया छत्तीस होगा, फिर चार गुना नौ कर देना है, फिर छः गुना छः कर देना है, इस तरीके से लिखना है। मतलब छत्तीस पूरा करना है दोनों संख्या को गुना करने पर। तो देखिए ये सब सब पूरा हो रहा है, बारह तिया छत्तीस, अठारह दूनी छत्तीस, और छत्तीस एक छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, छः छक्के छत्तीस, तो यहाँ से देखिए एक हो जाएगा आपका गुणनखंड, दो होगा, तीन होगा, चार होगा और छः होगा। तो एक दो तीन चार छः यहाँ तक हुआ। उसके बाद फिर इधर ये तो छः लिखा गया है, नौ होगा, बारह होगा, फिर अट्ठारह होगा और फिर छत्तीस होगा। बस इतना ही होगा छत्तीस का गुणनखंड। देखिए अतः छत्तीस के गुणनखंड एक दो तीन चार छः नौ बारह अठारह छत्तीस, इतना हो गया। ठीक है, इसी प्रकार इक्कीस के गुणनखंड में क्या करिएगा, पहले एक गुना इक्कीस लिखना है, फिर दो का परिणाम तो इक्कीस नहीं आता है, फिर तीन का परिणाम आता है तो तीन सात इक्कीस आता है, तीन गुना सात कर दिया हुआ है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, एक हो जाएगा, तीन हो जाएगा, एक तीन, उसके बाद सात और इक्कीस, सात और इक्कीस, इस तरीके से ये गुणनखंड हो गया इक्कीस का। तो आगे हम लोग इसी प्रकार बनाएंगे अभ्यास के प्रश्न में, ठीक है। तो देखिए ये है अभ्यास का प्रश्न, इसको हम लोग हल करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको अपना कॉपी में इसको नोट कर लेना है, बना लेना है, उतार लेना है, ठीक है। उसके बाद फिर बनाना है। तो चलिए सबसे पहले इसको अपना कॉपी में उतारते हैं, उसके बाद फिर बनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने क्वेश्चन को यहाँ पर अपना कॉपी में उतार लिया है, आपको भी इसी तरीके से अपना कॉपी में उतार लेना है। अभ्यास के प्रश्न देखिए, एक नंबर का क नंबर में कहता है संख्या 27 के गुणनखंड पर घेरा लगाइए। बहुत ही आसान है, मतलब किस किस संख्या का पहाड़ा में 27 आता है उस संख्या को आपको घेरा लगा देना है। एक का पहाड़ा में तो आएगा ही, आपका पक्का आएगा, क्योंकि एक सभी संख्या का गुणनखंड होता है, तो एक में आपको घेरा लगा देना है। दो का पहाड़ा में 27 नहीं आएगा तो छोड़ देना है ऐसे ही। तीन का पहाड़ा में आता है 27, तो यहाँ पर तीन को घेरा लगा देना है। अब आगे देखिए, चार का पहाड़ा में तो सत्ताईस नहीं आएगा तो इसको ऐसे ही छोड़ देना है। पाँच का पहाड़ा में सत्ताईस नहीं आएगा, इसको भी ऐसे ही छोड़ देना है। छः का पहाड़ा में सत्ताईस नहीं आएगा तो इसको भी ऐसे ही छोड़ देना है। सात का पहाड़ा में सत्ताईस नहीं आएगा तो इसको ऐसे ही छोड़ देना है। आठ का पहाड़ा में भी नहीं आएगा, नौ का पहाड़ा में देखिए आएगा, नौ का नौ अठारह, नौ तिया सत्ताईस, नौ का पहाड़ा में आता है सत्ताईस, तो नौ को इस तरीके से घेरा लगा देना है। अब दस का पहाड़ा में सत्ताईस नहीं आएगा तो इसको ऐसे ही छोड़ देना है। तो बस एक का पहाड़ा में सत्ताईस आएगा, तीन का पहाड़ा में सत्ताईस आएगा और नौ का पहाड़ा में सत्ताईस आएगा। बाद बाकी यहाँ पर दिया हुआ जितना भी संख्या है ना, किसी भी संख्या का पहाड़ा में सत्ताईस नहीं आएगा, तीन ही ऐसा संख्या है, ठीक है। तो बस वही तीनों संख्या को आपको घेरा लगा देना है। ख नंबर में भी आपको वही करना है, संख्या बत्तीस के गुणनखंड पर घेरा लगाइए। तो देखिए बत्तीस जो है ना किस किस संख्या का पहाड़ा में आएगा। देखिए सबसे पहले आपको तो एक में लगा देना है, क्योंकि एक तो होता ही है और होगा ही। दो का पहाड़ा में बत्तीस आएगा, कितना बार में, दो का पहाड़ा सोलह बार पढ़िएगा तो सोलह दूना बत्तीस आपका आएगा। तो यहाँ पर दो को इस तरीके से घेरा लगा देना है। तीन का पहाड़ा में बत्तीस नहीं आएगा, ठीक है। चार का पहाड़ा में चार आठ बत्तीस, चार का पहाड़ा में आता है, चार को घेरा लगा देना है। पाँच का पहाड़ा में नहीं आएगा, छः का पहाड़ा में नहीं आएगा, सात का नहीं आएगा, आठ का पहाड़ा में आएगा, तो यहाँ पर आठ को घेरा लगा देना है, ठीक। नौ का पहाड़ा में नहीं आएगा तो नौ को छोड़ देना है। दस का पहाड़ा में भी नहीं आएगा, ग्यारह बारह, बारह का पहाड़ा में नहीं आएगा, तेरह चौदह पंद्रह सोलह, सोलह का पहाड़ा में आएगा तो सोलह को घेरा लगा देते हैं।
देखिए तो देखिए इतना संख्या यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें से एक दो तीन चार पाँच ऐसा संख्या है, है ना, जिसमें से बत्तीस आपका आएगा पहाड़ा पढ़ने पर। तो देख लीजिए इसको, और इसी प्रकार से आपको घेरा लगा लेना है अपना कॉपी में। ग नंबर में देखिए संख्या बारह के गुणनखंड एक दो तीन चार पाँच छः को खाली जगह दिया हुआ है, छः को आपको गुणनखंड लिख देना है। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, एक लिखना है, एक तो होता ही है, किसी भी संख्या का गुणनखंड आपका एक पहले होगा ही, क्योंकि एक सब संख्या का गुणनखंड होता है। उसके बाद देखिए दो का पहाड़ा में बारह आता है, तो यहाँ पर आपको दो लिख देना है। तीन का पहाड़ा में बारह आता है, तीन लिख देना है। चार का पहाड़ा में बारह आता है, चार लिख देना है, ठीक है। उसके बाद देखिए छः का पहाड़ा में बारह आता है, छः लिख देना है, और बारह का पहाड़ा में बारह आता है तो बारह लिख देना है, ठीक है। देखिए खुद आ गया, सबसे पहले एक आया और लास्ट में खुद वही संख्या आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर भर लेना है अपना कॉपी में, बना लीजिए इसको, नोट कर लीजिए। फिर बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अब आगे देखिए दो नंबर का क्वेश्चन में कहता है दी गई संख्याओं के गुणनखंड, जिसको अपवर्तक भी कहा जाता है, तो बस गुणनखंड ज्ञात कीजिए कहता है। तो चलिए इसको हल करते हैं। देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर पैंतालीस लिखना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखना है पैंतालीस जो है ना ये एक का पहाड़ा में आता है, पैंतालीस गुना एक लिख देना है, क्योंकि देखिए पैंतालीस को अगर एक से गुना करिएगा तो पैंतालीस ही आएगा। और पैंतालीस कैसे ला सकते हैं, तो देखिए अगर दो का पहाड़ा पढ़ते हैं तो दो का पहाड़ा में तो पैंतालीस नहीं आएगा, तीन का पहाड़ा में आएगा। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे पंद्रह गुना तीन, ठीक है, पंद्रह का पहाड़ा तीन बार पढ़ने पर पैंतालीस आएगा, ठीक है। और देखिए क्या होगा, पैंतालीस और किस तरीके से ला सकते हैं, नौ गुना पाँच, इस प्रकार भी आता है, नौ पच्चीस पैंतालीस, देखिए आ गया पैंतालीस। और किसी में आता है क्या, तो देखिए एक का पड़ा में पैंतालीस आ गया, तीन का पड़ा में पैंतालीस आया, पाँच का पड़ा में पैंतालीस आ गया, और छः का पड़ा में तो नहीं आएगा, सात का नहीं आएगा, आठ नौ, नौ का तो लिखा हुआ है यहाँ पर, ठीक है। फिर दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह भी लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस, इधर तो होगा नहीं, अब सीधे एक के बारे में पैंतालीस का पढ़ा, तो पैंतालीस तो यहाँ पर लिखा हुआ है पहले से, तो यहाँ पर बस इतना ही होगा। तो यहाँ पर आपको लिख देना है अतः पैंतालीस के गुणनखंड, पैंतालीस के गुणनखंड बराबर क्या हो जाएगा, सबसे पहले एक लिखना है, ठीक है, उसके बाद फिर तीन लिखना है, फिर पाँच लिखना है, पाँच के बाद अब इधर से लेना है नौ लिखना है, फिर पंद्रह लिखना है, ठीक है, पंद्रह के बाद फिर पैंतालीस लिख देना है। तो देखिए इस तरीके से एक तीन पाँच नौ पंद्रह और पैंतालीस इतना हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। मतलब यही संख्या का पहाड़ा में आपका पैंतालीस आएगा, बाद बाकी और कोई संख्या ऐसा नहीं है जो कि पैंतालीस आ जाए, ठीक है। तो बस यही हो गया इस क्वेश्चन का आंसर, आप इसको देख लीजिए। फिर बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर।
चलिए अब आगे देखिए ख नंबर, तो इसको भी उसी प्रकार बनाना है। सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे सत्तर। अब देखिए सत्तर किस प्रकार से ला सकते हैं, एक का परिणाम सत्तर आएगा, ठीक है। तो कितना बार सत्तर को एक से गुना करिएगा तो आपका सत्तर आएगा, सत्तर एक का सत्तर। और देखिए सत्तर कैसे ला सकते हैं, तो दो का परिणाम आएगा कितना बार में, पैंतीस बार में आएगा, ठीक है, पैंतीस दूनी सत्तर। और देखिए तीन का परिणाम आएगा क्या, तो तीन का परिणाम तो सत्तर नहीं आएगा, चार का परिणाम में नहीं आएगा, पाँच का परिणाम में आएगा, चौदह बार में आएगा, ठीक है, चौदह पंचे सत्तर, तो यहाँ पर सत्तर आ जाएगा। और देखिए और आ सकता है क्या, पाँच का परिणाम तो आ गया चौदह पंचे सत्तर, और छः का पड़ा में नहीं आएगा, सात का पड़ा में फिर आएगा, सात धन सत्तर। तो देखिए अब जो है नहीं आएगा, तो यहाँ पर आपको लिख देना है अतः सत्तर के गुणनखंड बराबर, देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इधर से लेना है एक दो पाँच सात, ऐसे एक दो पाँच सात, उसके बाद फिर इधर से लेना है दस, फिर चौदह, फिर पैंतीस और लास्ट में सत्तर। देखिए लास्ट में आपका वही संख्या आ जाएगा जिस संख्या का आप गुणनखंड निकाल रहे हैं, और शुरू में आपका एक आएगा, ठीक है ना। देख लीजिए लास्ट में सत्तर आया और शुरू में आपका एक आया। तो बस देखिए सत्तर का गुणनखंड यही हो जाएगा, एक होगा, दो होगा, पाँच होगा, सात, दस, चौदह, पैंतीस, सत्तर, इतना ही संख्या का पहाड़ा में सत्तर आपका आएगा। तो यही हो जाएगा आंसर इस क्वेश्चन का। तो बना लीजिए इसको, फिर बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अब आगे देखिए ग नंबर, ग नंबर में छप्पन है, तो इसका भी उसी प्रकार निकालेंगे। सबसे पहले यहाँ पर छप्पन लिखेंगे और यहाँ पर छप्पन गुना एक लिखेंगे, ठीक है, क्योंकि एक का परिणाम तो छप्पन आएगा, छप्पन एक का छप्पन आ गया। फिर देखिए छप्पन और कैसे आएगा, तो दो का पड़ा में आएगा क्या, हाँ आएगा दो का पड़ा में, कितना बार में आएगा, अट्ठाईस बार में आपका आ जाएगा, ठीक है। देखिए दो आठ सोलह छः हासिल एक, दो तीन चार हासिल एक पाँच छप्पन, अट्ठाईस दूना छप्पन आएगा। और किस प्रकार से आएगा छप्पन, तीन का परिणाम तो नहीं आएगा, चार का पड़ा में आएगा, कितना बार में, चौदह बार में। देखिए चौदह चौके छप्पन आ गया। और किस प्रकार से छप्पन आएगा, पाँच का परिणाम नहीं आएगा, छः का परिणाम नहीं आएगा, सात का परिणाम में आएगा। देखिए सात आठे छप्पन, ठीक है, सात आठे छप्पन आएगा। तो बस इतना ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देना है अतः छप्पन के गुणनखंड अतः छप्पन के गुणनखंड बराबर क्या क्या आ गया देखिए, यहाँ से इधर से लेना है, शुरू से छोटा से एक, फिर दो, फिर चार, फिर सात, एक दो चार सात, अब इधर से लेना है आठ, आठ के ऊपर में है चौदह, और फिर अट्ठाईस, अट्ठाईस के बाद छप्पन, तो यहाँ पर छप्पन लिख देते हैं। बस इतना सारा हो जाएगा आपका छप्पन का गुणनखंड। तो बस हो गया ये आंसर, ठीक है ना। देख लीजिए इसको, नोट कर लीजिए, बना लीजिए, ठीक है। चलिए अब आगे देखिए घ नंबर, घ नंबर में चौंसठ का बोल रहा है, तो चलिए चौंसठ का भी निकालते हैं उसी प्रकार। सबसे पहले यहाँ पर चौंसठ लिखना है, ठीक है। अब देखिए चौंसठ को एक से गुना करिएगा तो आपका चौंसठ आएगा, इस प्रकार से आ सकता है। उसके बाद फिर चौंसठ और किस प्रकार से आ सकता है, तो देखिए यहाँ पर दो से, दो का पड़ा में आएगा, कितना बार में, बत्तीस दूना चौंसठ आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आगे बढ़ाते जाइए, एक कपड़ा में आएगा, दो कपड़ा में आएगा, तीन कपड़ा में नहीं आएगा, चार कपड़ा में आएगा। चार कपड़ा सोलह बार पढ़ने पर आपका चौंसठ आएगा। देखिए सोलह चौके चौंसठ आ गया, ठीक है ना। अब देखिए पाँच कपड़ा में तो नहीं आएगा, छः कपड़ा में भी नहीं आएगा, सात कपड़ा में नहीं आएगा, आठ कपड़ा में आएगा। देखिए आठे आठे चौंसठ आ गया। नौ कपड़ा में नहीं आएगा, दस कपड़ा में नहीं आएगा, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, अब सोलह कपड़ा में आएगा, सोलह चौके चौंसठ, ठीक है, ये भी चौंसठ आ रहा है इधर से। उसके बाद देखिए और क्या आएगा, सोलह कपड़ा के बाद हो जाएगा अब बत्तीस कपड़ा में आएगा। देखिए चौंसठ जो है ना यहाँ पर आएगा बत्तीस दूना चौंसठ, बत्तीस कपड़ा दो बार पढ़िएगा तो आपका आ जाएगा, ठीक है। हालांकि यहाँ पर एक बार तो लिखा चुका है बत्तीस गुना दो, या फिर बोल सकते हैं दो गुना बत्तीस, दोनों एक ही चीज़ है। और यहाँ पर देखिए सोलह गुना चार और फिर चार गुना सोलह, ये दोनों तो एक ही चीज़ है, बार बार लिखने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना, इसी से काम हो जाएगा। तो यहाँ पर डायरेक्ट आप लिख सकते हैं अतः चौंसठ चौंसठ का गुणनखंड, अतः चौंसठ का गुणनखंड बराबर देखिए सबसे पहले इधर से लेना है छोटा से, एक हो जाएगा, दो हो जाएगा, चार हो जाएगा, उसके बाद आठ हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा और चौंसठ हो जाएगा, ठीक है। देखिए एक दो चार आठ सोलह, उसके बाद इधर बत्तीस और फिर इधर चौंसठ, बस इतना ही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। तो आप इसको देख लीजिए और अपना कॉपी में बना लीजिए इसको। फिर बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। चलिए फ्रेंड्स आगे देखिए अंगा नंबर, अंगा नंबर में छियानवे का यहाँ पर कहा है गुणनखंड निकालना है, तो चलिए इसको निकालते हैं। देखिए छियानवे लिखेंगे। अब देखिए ये जो है ना एक कपड़ा में छियानवे आएगा, देखिए छियानवे का छियानवे, और देखिए दो कपड़ा में भी छियानवे आएगा, कितना बार में, अड़तालीस बार में आएगा, अड़तालीस दूना छियानवे। और छियानवे कैसे आएगा, तीन कपड़ा में आएगा, तीन कपड़ा कितना बार में आएगा, तो बत्तीस तिया छियानवे, ठीक है। और छियानवे आएगा, कैसे आएगा, चार कपड़ा में आएगा, चौबीस चौक छियानवे, है ना। चार कपड़ा चौबीस बार पढ़ने पर छियानवे आएगा, और भी छियानवे आएगा। कैसे आएगा? पाँच कपड़ा में तो नहीं आएगा, छः कपड़ा में आएगा, सोलह छक छियानवे, छः बार में, है ना, सोलह बार पढ़ने पर आएगा छियानवे। और फिर छियानवे कैसे आएगा? छः, उसके बाद तो सात में नहीं आएगा, आठ में आएगा, बारह आठ छियानवे, आठ बार में, बारह आठ छियानवे, ठीक है, ये आठ है। और देखिए छियानवे कैसे आएगा, नौ कपड़ा में नहीं आएगा, दस कपड़ा में नहीं, ग्यारह कपड़ा में नहीं, बारह कपड़ा में आएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर बारह अट्ठे, हालांकि वही वाला आ गया, बारह अट्ठे छियानवे, यहीं तक आपको लेना है। देखिए ये बारह तो आ गया, इधर भी आठ आ गया, आगे अब नहीं लेना है, इतना सही काम हो जाएगा। अब यहाँ पर नीचे में आपको एक लाइन लिख देना है, अतः छियानवे का गुणनखंड, अतः छियानवे का गुणनखंड बराबर, इधर से लिखना है एक से पहले, शुरू से छोटा से एक, फिर दो, फिर तीन, फिर चार, फिर छः, फिर आठ, उसके बाद फिर बारह, ठीक है ना। उसके बाद बारह के बाद देखिए और उससे बड़ा कौन है, बारह के बाद सोलह है, ठीक है, बत्तीस है, अड़तालीस है और छियानवे है। बस इतना ही हो जाएगा गुणनखंड छियानवे का। एक होगा दो तीन चार छः आठ बारह सोलह बत्तीस अड़तालीस और छियानवे, ठीक है। तो देख लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, फिर बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। देखिए फ्रेंड्स, और एक लास्ट क्वेश्चन है गुणनखंड वाला सवाल, ठीक है, और ये च नंबर का है। तो देखिए च नंबर का क्वेश्चन में कितना है, निन्यानवे दिया हुआ है, ठीक है। निन्यानवे का गुणनखंड निकालना है, तो इसका भी बहुत ही आसान है। देखिए ये तो सबसे आसान है, यहाँ पर आपको लिखना है निन्यानवे बराबर, देखिए एक का पड़ा में निन्यानवे आएगा, और निन्यानवे कैसे आएगा, तो आपका ग्यारह का पड़ा में आएगा निन्यानवे, ठीक है, ग्यारह नम निन्यानवे, बस इतना ही आपका होगा। एक होगा, नौ होगा, ग्यारह होगा और निन्यानवे होगा। तो यहाँ पर आपको लिख देना है अतः निन्यानवे का गुणनखंड बराबर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, नौ हो जाएगा, ग्यारह और निन्यानवे, बस इतना ही होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। अच्छा यहाँ पर जो है ना और तैंतीस भी होगा, जैसे देखिए निन्यानवे जो है ना ये तैंतीस का पहाड़ा में भी आएगा। देखिए तैंतीस तिया तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तैंतीस तिया निन्यानवे आता है। तो देखिए इसमें से आपका आ जाएगा एक तीन नौ ग्यारह और ये तैंतीस भी हो जाएगा। तो यहाँ पर तैंतीस लिख देते हैं, चलिए एक तीन नौ ग्यारह तैंतीस निन्यानवे, इतना हो जाएगा निन्यानवे का गुणनखंड, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं। इससे आगे वाला सवाल को हम लोग अगला वीडियो में करेंगे। वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं इससे आगे वाला वीडियो को अपलोड करूँ तो सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं इसका अगला वीडियो में, इसका अगला पार्ट को लेकर। तब तक के लिए bye, thank you for watching this video.